जे हनुमान वास्तु सागर में आपका स्वागत है आज मैं आपको किचन के वास्तु टिप बताने जाह रहे हूं वीडियो की सही और पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें मैंने पहले जो वीडियो बनाई है उसमें बताया है कि किचन को सौथीस्ट में बनाना चाहिए अगर आप सौथीस्ट में किचन नहीं बना सकते तो इसे नॉर्थ वेस्ट में बना सकते हैं पर नॉर्थ वेस्ट में किचन बनाने पर लेडिस सारा दिन किचन के काम में ही लगी रहती हैं और किचन अगर में गेट के सामने बनाए तो ये बहुत ही उत्तम होती है बस किचन की गैस की अगनी गेट से नहीं दिखनी चाहिए में गेट के सामने किचन को बहुत अच्छा माना जाता है किचन के अंदर सिंक को नौर्थ की साइड नौर्थ इस्ट में बनाना चाहिए और पानी का मटका आरो की जगा भी नौर्थ डिरेक्शन में ही होनी चाहिए जिससे की घर में पैसे का फ्लो बढ़ता है Kitchen में Gas को South East और South Direction में रखना चाहिए South East अगनी की जगह और खाना बनाने वाले का East Direction की तरफ उना चाहिए भूलकर भी South Direction में पानी नहीं रखना चाहिए इस से घर में कई तरह की आर्थिक परेशानियां आती है किचन में microwave और induction भी इसी south direction में रखना चाहिए किचन में window, east जा north की direction की तरफ निकालनी चाहिए पर gas के बिलकुल सामने window नहीं होनी चाहिए किचन में sink और gas एक ही shelf पर नहीं होनी चाहिए अगर ऐसी kitchen बन जाए तो sink और gas के बीच partition हो सके तो करवा लें नहीं तो money plant का पौधा इन दोनों के बीच में रखते क्योंकि पानी और अगनी कभी भी साथ साथ नहीं होने चाहिए इस से घर की औरतों को मांसिक और शरीरिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है किचन में fridge को southwest की तरफ रखना चाहिए किचन में आटा, दाले और बाकी खाने का समान south या west की side रखना चाहिए जिससे की वो north और east की तरफ पुलेगा और आपके खाने के भंडार भरे रहेंगे किचन का दरवाजा कभी भी खाना बनाने वाले की पीठ के पीछे नहीं होना चाहिए इससे घर की तरकी रुखती है किचन की कोई भी चीज जिसे आप जल्दी यूज करना चाहते हैं उसे north west direction में रखना चाहिए किचन में कभी भी कोई ओजार जैसे हतोडी, पेचकस, प्लास आधी नहीं रखने चाहिए इससे घर के सदस्यों पर कश्ट आते हैं किचन ही वो जगा है जहां खाना बनता है और घर के सारे सदस्यों को अनरजी देता है इसका सई ढंक से बना होना बहुत जुरूरी है जिससे घर के सदस्यों में पॉस्टिव अनरजी का वास हो किचन में आप लेमन कलर जा लाइट पिंकिश कलर करवा सकते हैं किचन में कभी भी डार्क कलर नहीं करवाना चाहिए ये मैंने आपको किचन को वासू के हिसाब से कैसे बनाना है इसके बारे में बताया है इस हिसाब से किचन आप बनाने पर आप कई तरह की परशानियों से बच सकते हैं धन्यवाद